नमस्कार विद्यार्थियों, कैसे हैं आप सभी? आप सभी बहुत अच्छे होंगे क्योंकि आज 14 अगस्त है और कल है हमारा नेशनल फेस्टिवल स्वतंत्रता दिवस, means independence day. Independence day, जिस इंडिपेंडेंट भारत को हम देख रहे हैं, ये इतना आसानी से हमें नहीं मिला है। इसके पीछे हजारों लाखों की संख्या में स्वतंत्रता सेनानी है जिन्होंने अपने तन मन धन की आहुति दी है, मीन्स सेक्रीफाइस किया है अपनी लाइफ को, और आज हम इस इंडिपेंडेंट भारत में रह पा रहे हैं, जिन्होंने अंग्रेज़ों की बहुत सारी पनिशमेंट, बहुत सारी यातनाएँ सही है और उसके बाद आज हम इस देश में रह पा रहे हैं। तो उनकी कद्र करो, उनकी इज्जत करो, उनका रेस्पेक्ट करो। Now we come to the our study. आज हम पढ़ेंगे, कंटिन्यू करेंगे चैप्टर थर्ड को। So my dear students, previous class में हमने पढ़ा था टास्क बार प्रीव्यू के बारे में। टास्क बार प्रीव्यू क्या होता है? हमारी डेस्कटॉप स्क्रीन में जो सबसे नीचे की बार होती है, बॉटम की जो बार होती है, वो उसे कहते हैं टास्क बार। और उसके ऊपर जब हम जितनी भी फाइल्स है, जितने भी फोल्डर्स वगैरह ओपन करते हैं या कितनी भी हमारी विंडोज़ ओपन हो रही है जो होती है, वो सब नीचे जो बॉटम पे बार होती है, यानी जो टास्क बार होती है, उस पर शो होती है। तो उसी को क्या कहते हैं? Task bar preview. Now we come to the next one. हमने पढ़ा था एंडिंग का विंडो सेशन, जिसमें हमने चार पढ़े थे। फर्स्ट था रीस्टार्ट, then lock, sleep, hibernate. तो रीस्टार्ट में हमने पढ़ा था कि जैसे ही हम रीस्टार्ट करते हैं सारे प्रोग्राम क्लोज हो जाते हैं, विंडो शट डाउन हो जाती है एंड then automatically restart होती है। लॉक में हमने पढ़ा था कि जितने भी प्रोग्राम जिस कंडीशन में हैं वो उसी कंडीशन में रहते हैं, ना वो क्लोज होते हैं, ठीक है, ना वो सेव होते हैं, और वो हमारी जो welcome screen होते हैं वो शो हो जाती है, ठीक है। और जब भी हमको इसको वापस से अनलॉक करना होता है तो हम आइकन पे जाके क्लिक कर देते हैं। जैसे हम यूज़र आइकन पे जाके उसको क्लिक करेंगे एप्लीकेशन को, वैसे ही क्या होता है, ये वापस से हमारा जिस विंडो को हमने ओपन छोड़ के हम गए थे या जो विंडो ओपन थी और उसके बाद वो हमने लॉक किया था, वही हमें ऑटोमेटिकली शो हो जाती है। थर्ड था हमारा स्लिप। स्लिप में हमने क्या किया था कि जितने भी एक्टिव प्रोग्राम्स हैं और या अदर ऑपरेशंस वगैरह होते हैं जो भी हम इसमें कर रहे थे, जो भी विंडो हमारी ओपन थी, वो सारी क्या होती है रैम में, मेमोरी में, मतलब रैम में जो होती है वो जाके सेव हो जाती है। एंड then क्या होता है कि जो हमारी पावर कंजम्पशन होती है वो प्रीवियस कंडीशन की कंपेयर में कम कंज्यूम होती है, ठीक है। जैसे हमें 10 से 15 मिनट के लिए या 5 से 7 मिनट के लिए कहीं बाहर जाना है या कुछ काम है हमें वो करके आना है, तो हम क्या करें, स्लिप कंडीशन में डाल देंगे, स्लिप में डाल देंगे तो हमारा पावर कंजम्पशन होगा वो कम होगा। फोर्थ था हमारा हाइबरनेट। उसमें क्या होता है, जितने भी हमारे डॉक्यूमेंट्स है, प्रोग्राम्स है, फाइल्स है, वो जितने भी हमारे ओपन होते हैं वो सारे मेमोरी में ना जाके हार्ड डिस्क में सेव हो जाते हैं, ठीक है। और हार्ड डिस्क में जाने के बाद हमारे को पावर कंजम्पशन की ज़रूरत नहीं होती, तो हमारा जो कंप्यूटर है वो टर्न ऑफ हो जाता है।
देन हमने पढ़ा था वायरसेस। वायरसेस क्या होते हैं? वायरसेस बहुत हार्मफुल प्रोग्राम्स होते हैं जो किस इंटेंशन के साथ डेवलप किए जाते हैं, वो इस इंटेंशन के साथ डेवलप किए जाते हैं कि हम जो यूज़र है, यूज़र के जो स्टोरेज है, उसकी जो डेटा है, उसकी फ़ाइल है, उसका जो इन्फॉर्मेशन है, वो सारा क्या हो जाता है, करप्ट हो जाए, ठीक है। इस इस इंटेंशन के साथ जो वायरस हैं वो डेवलप किए जाते हैं। हार्मफुल प्रोग्राम होते हैं, हार्मफुल होते हैं, तो जो डेवलप करने वाला होगा वो भी गलत बेकार बंदा होगा, ठीक है, वो भी बेकार व्यक्ति होगा, क्योंकि हम किसी के साथ अगर गलत कर रहे हैं तो मीन्स क्या है कि हम खुद गलत हैं या हम खुद बेकार हैं, जब भी हम किसी और के साथ गलत कर रहे हैं तो वो गलत इंटेंशन के साथ हार्मफुल प्रोग्राम के डेवलप करता है, ठीक है। अब देखो कंप्यूटर में वायरस कैसे आता है। वायरस कैसे आता है? मोस्टली आता है इंटरनेट सर्फिंग करने से, लेकिन इंटरनेट सर्फिंग के अलावा भी आ सकते हैं, जैसे आ, किसी की आ, किसी की डिस्क में या हमने जो नेट से डाउनलोड किया उसमें अगर कोई वायरस आ गया, ठीक है, लेकिन उसके बाद उसे हमने पेन ड्राइव में ले लिया, जो भी चीज़ हमने डाउनलोड की थी वो पेन ड्राइव में ले ली या कोई भी फाइल पेन ड्राइव में ले ली। अब उस पेन ड्राइव को एक कंप्यूटर से जैसे ही हम दूसरे कंप्यूटर में कैरी करेंगे फ़ाइल को, तो क्या होगा, जो दूसरा कंप्यूटर है उसने तो इंटरनेट को कहीं यूज़ भी नहीं किया, लेकिन इसके बावजूद भी क्या होगा, उसका जो कम कंप्यूटर है या लैपटॉप है वो भी क्या हो सकता है, इन्फेक्टेड हो सकता है। जैसे हम, मैंने आपको कोरोना वाला एग्जाम्पल भी दिया था, जैसे कोरोना होता है उसमें क्या होता है कि मुझे हुआ है, ठीक है, अब मैं अगर किसी और के पास गई, उसके टच में आई, मैंने उससे सोशल डिस्टेंसिंग नहीं रखी, हम दोनों ने मास्क नहीं लगाया हुआ है ना, और हमने उसने टाइम टू टाइम सैनिटाइज़र नहीं यूज़ किया, या मैंने उसे हैंडशेक कर लिया, हग कर लिया, ठीक है, तो उस तरीके से क्या है, मेरे आसपास में जो मेरे जो भी मेरे उसमें कांटेक्ट में आएगा तो उसको भी होने के चांसेस चांसेस हैं। तो सेम ऐसा वायरस में होता है, ठीक है। अब स्पाईवेयर, स्पाईवेयर में क्या होता है, एक ऐसा सॉफ्टवेयर होता है जो दूसरों के कंप्यूटर में या दूसरों के लैपटॉप में सीक्रेटली इंस्टॉल किया जाता है, ठीक है, और किस किस लिए इंस्टॉल किया जाता है, जहाँ की उसकी जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है, जो उसके पर्सनल डेटाज हैं, ठीक है, जो उसके कंप्यूटर में फाइल्स वगैरह, उन सब की नॉलेज जिसने वो इंस्टॉल किया है उसके पास आ जाए, ठीक है। तो स्पाईवेयर एक ऐसा सॉफ्टवेयर होता है जो सीक्रेटली इंस्टॉल किया जाता है पर्सनल कंप्यूटर में विदाउट द नॉलेज और परमिशन, बिना किसी नॉलेज के, बिना किसी परमिशन के यूज़र की। मतलब मैं अगर यूज़ करने वाली हूँ तो मेरे कंप्यूटर में या मेरे लैपटॉप में कोई दूसरा व्यक्ति उसे सीक्रेटली इंस्टॉल कर देगा, और क्या होगा, मेरी परमिशन और मेरी नॉलेज के बिना, कि मैंने उसे परमिशन नहीं दी कि भैया आप मेरे में पर्सनल कंप्यूटर में कोई सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करो, लेकिन उसके बावजूद भी आ जाता है। क्या ईमेल के थ्रू भी ये आ जाता है। और इसमें क्या होता है, जो हमारे ईमेल मतलब हमारे जो क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, उनके जो पासवर्ड्स वगैरह हैं वो मोस्टली हैक करने के लिए काम आता है, ठीक है। स्पाईवेयर के थ्रू वो ये करते हैं। वर्म क्या होता है, हमारा मैलिशियस सॉफ्टवेयर होता है, है ना, और वो किस तरीके, इस तरीके से डिज़ाइन किए जाते हैं कि वो कंप्यूटर के नेटवर्क के थ्रू स्पीड होते हैं, ठीक है। और ये क्या होता है, अपने आप को रेप्लिकेट करते जाते हैं, ये अपने आप को अपने नंबर जो है इंक्रीज़ करते जाते हैं। उससे क्या होता है, जो हमारी मेमोरी होती है वो फिल हो जाती है और उसकी वजह से क्या होता है, जो हमारा कंप्यूटर होता है उसमें एक ही तरीके की फ़ाइल जो है बहुत सारी बार बार से में डाउनलोड होती रहती है, स्पेस ज़्यादा फिल कर देती है हमारा ना, स्पेस कम बचता है हमारे कंप्यूटर में। उससे क्या होता है, हमारा कंप्यूटर जो है स्लो डाउन हो जाता है। Okay, so now now we come to the next topic that is antivirus. This is related to virus, क्योंकि वायरस जो होते हैं वो हमारी कंप्यूटर के स्टोरेज को डैमेज करते हैं, हमारी हार्ड डिस्क को डैमेज कर देते हैं, हमारी जो फाइल्स हैं उन्हें करप्ट कर देते हैं, ठीक है। तो उनको रिमूव करने के लिए हम यूज़ करते हैं एंटीवायरस। तो एंटीवायरस सॉफ्टवेयर क्या होता है, ये एंटीवायरस सॉफ्टवेयर जो होते हैं वो वायरस इन्फेक्टेड फाइल्स जो हमारे कंप्यूटर में होती है उन्हें आइडेंटिफाई करते हैं, then उनको जो क्लेम कर क्लीन उन्हें कर देते हैं, ठीक है। और एंटीवायरस क्या काम आते हैं, जैसे अब ये तो वो फाइलों को यूँ क्लीन कर रहे हैं जो कि हमारे कंप्यूटर में है, लेकिन हम जैसे डाउनलोड करेंगे अगर उसी में वायरस है तो वापस से वो वायरस हमारे कंप्यूटर में आ जाएगा। तो उसके लिए क्या करेंगे, अगर हमने कोई एंटीवायरस सॉफ्टवेयर डाउनलोड किया हुआ है, ठीक है, या परचेज़ किया हुआ है, तो हमारा क्या होता है कि हम जैसे ही किसी फाइल को डाउनलोड करेंगे तो उससे पहले क्या होता है, हम उसको स्कैन कर लेंगे, जिससे उसमें जितने भी वायरसेस हैं वो हमारी फाइल हमारे कंप्यूटर में डाउनलोड नहीं हो पाएंगे, या वायरस से इन्फेक्ट इन्फेक्टेड जितने भी फाइल्स हैं वो हमारे कंप्यूटर में डाउनलोड नहीं हो पाएंगी, और उनको स्कैन करेंगे जिससे जो वायरस हैं वो हमारे हमें डैमेज हमारी फाइल को नहीं कर सकेंगे, ठीक है। तो ये होता है एंटीवायरस का फ़ायदा। बहुत सारे एंटीवायरस होते हैं, जैसे मैकफी होते हैं, है ना, इसके होते हैं कैस्परस्काई है, ठीक है। Then हमारा एक होता है Norton Antivirus Program. जो Norton Antivirus Program है वो बेस्ट एंटीवायरस प्रोग्राम है, ठीक है। तो इसके बारे में स्टडी करते हैं कि जो Norton Antivirus Program जो होता है, ठीक है, ये antivirus software is one of the best antivirus software available. जितने भी एंटीवायरस सॉफ्टवेयर हैं उनमें ये वन ऑफ द बेस्ट है, यानी बेस्ट है ये, ठीक है। तो इसकी एक्टिविटी है कि किस तरीके से इस एंटीवायरस प्रोग्राम को हम यूज़ करेंगे, ठीक है। ये तो हमारी एक्टिविटी है। सबसे पहले क्या करेंगे हम, जो ये Norton antivirus सॉफ्टवेयर हो गए उसको यूज़ करने के लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, स्टार्ट में जाएंगे, then उसके बाद हम जाएंगे प्रोग्राम में। Then जो हमारा हम टाइप करेंगे या फिर हमारा जो Norton Antivirus अगर हमें शो हो रहा है तो ठीक है, अगर नहीं हो रखा तो हम इसमें टाइप करेंगे और हमारा उस पर Norton Antivirus Program जो है वो हमारा ओपन हो जाएगा। उसके बाद क्या करेंगे, जो हमारी जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे तो इस ये इस एंटीवायरस की जो विंडो है वो हमारी ओपन होगी, और जैसे ही ओपन होगी उसके बाद हम क्या करेंगे, हमारे पास स्कैन का एक ऑप्शन आएगा और स्कैन पे हम क्या करेंगे, क्लिक करेंगे स्कैन करने के लिए। स्कैन से क्या होता है कि जितने भी एंटीवायरसेस हैं वो डिटेक्ट डिटेक्ट हो जाते हैं और उसको हम फिर क्लीन कर देते हैं। अब क्या होता है, फिर हम मेन्यू पे जाएंगे और रन कस्टम ऑप्शन ऑप्शन मतलब स्कैन पे जाएंगे हम पहले, उसके बाद मेन्यू में जो स्कैन ऑप्शन दे रखा है उस पर क्या करेंगे, क्लिक करेंगे, ठीक है। यानी स्कैन का ऑप्शन जैसे ही हमें दिखेगा हम उस पर क्या करेंगे, क्लिक करेंगे, और जैसे ही हम स्कैन ड्राइव पे ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो वहाँ पे क्या होगा, scan drive dialog box open होगा, यानी एक लिखा स्कैन ड्राइव लिखा हुआ होगा, उसमें हमारा बॉक्स जो है हमारा ओपन होगा। उसके क्या होगा, हम करेंगे ड्राइव्स टू स्कैन, यानी जो हमारी ड्राइव है उसे स्कैन करने के लिए क्लिक करेंगे। जैसे ही हम क्लिक करेंगे स्कैन ऑप्शन पे तो जितनी जो हमारी सेकंड ड्राइव है वो क्या होगी, हमारी पूरी स्कैन हो जाएगी। तो उसमें जितने भी पॉसिबल वायरसेस हैं वो सारे डिटेक्ट हो जाएंगे। अब पॉसिबल यहाँ पे वर्ड क्यों आया है, क्योंकि कोई भी एक पर्टिकुलर अगर हम एक सिंगल Anti Virus Program लेते हैं तो वो इतना कैपेबल नहीं होता, चाहे वो कितना ही अच्छा Anti Virus Program हो, कि वो इतना कैपेबल नहीं होता कि वो हर तरीके के वायरस को डिटेक्ट कर दे, कि वही वॉर्म वॉर्म को भी कर दे, स्पाईवेयर को भी कर दे, और भी बहुत सारे तरीके जो वायरसेस होते हैं तो सबको एक Anti Virus डिटेक्ट नहीं कर सकता, ठीक है। तो उसके लिए क्या होता है, हमें दो से तीन Anti Virus Program लेने पड़ते हैं। तो वो हमारे यूज़ पे डिपेंड करता है कि हम कितनी इंटरनेट सर्फिंग करते हैं, हमारा पूरा काम इंटरनेट में है या हमारे पास कंप्यूटर लैपटॉप तो है लेकिन हमारा ज़्यादा इंटरनेट का काम नहीं है। तो इस तरीके से हमारी जो वर्क पे है या हमारी रिक्वायरमेंट पे Anti Virus Program को परचेज़ करना या उसे डाउनलोड करना डिपेंड करता है। ओके, तो हम इस नॉर्टन सॉफ्टवेयर को किस तरीके से यूज़ में लेते हैं। सबसे पहले हम स्टार्ट बटन पे जाएंगे जो आपको यहाँ पे शो हो रहा होगा। Then इसमें आपको और प्रोग्राम आएगा, यहाँ पे जाएंगे। उसके बाद जो है ये Norton Antivirus सॉफ्टवेयर है उसकी विंडो हमारे को ओपन होगी। Then इसमें हम क्या करेंगे, सबसे पहले देखो स्कैन का आपको ऑप्शन शो हो रहा होगा कि यहाँ पे ये जो है ये स्कैन लिखा हुआ है, ये स्कैन का ऑप्शन शो हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे क्या करेंगे हम आ, क्लिक करेंगे और जैसे ही हम क्लिक करेंगे उसके बाद से यहाँ पे ये आपको ये लिखा आ रहा है रन कस्टम स्कैन, ठीक है। इसके ऊपर हम जैसे ही क्लिक करेंगे ये आपको एक स्कैन ड्राइव ऑप्शन, ये देखो ये जो ऑप्शन है ये आपको स्कैन ड्राइव जैसे ही वो ओपन होगा उसके बाद स्कैन ड्राइव आपको ऑप्शन अवेलेबल होगा। हम इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे ड्राइव जो डायलॉग बॉक्स है ये हमारा ये ओपन हो जाएगा। यहाँ पे जाके हम सेलेक्ट करेंगे ड्राइव को स्कैन के लिए, किसी ड्राइव को हमें सेलेक्ट करना है, लोकल को करना है, न्यू को करना है, न्यू डिस्क टू को करना है, सी डी ड्राइव एफ को करना है, सी डी ड्राइव जी को करना है, जिसको भी हम सेलेक्ट करेंगे किसी एक को। उसके बाद क्या होगा, हम स्कैन पे जाएंगे, ये देखो स्कैन का ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो जो हमारी पर्टिकुलर ड्राइव है जिसको हमने स्कैन किया है वो स्कैन हो जाएगी। ऐसे करके हम चारों पर हम इसको इन सबको एक साथ भी कर सकते हैं। सब पे ये जो आपको टिक मार्क के टिक मार्क नज़र आ रहा होगा तो ये टिक मार्क जो है सबको मार्क करके यहाँ पे स्कैन कर सकते हैं। तो इस तरह से क्या है, हम Norton Antivirus सॉफ्टवेयर को यूज़ में लेते हैं। या डियर स्टूडेंट्स, हमने अभी Anti Virus पढ़ा, then हम कम अब आते हैं सर्चिंग फॉर फाइल्स। अब क्या होता है, when we forget in which drive and folder we have saved our files, but by using the search option in Windows 7 we can search our files. जब हम भूल जाते हैं कि हमने हमारी जो फाइल है सेव की है लेकिन वो किस ड्राइव में की है या किस फोल्डर में की है, तो हम क्या करेंगे, विंडोज़ सेवन हमें एक एडिशनल फीचर प्रोवाइड कराता है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर है, सर्च ऑप्शन। वहाँ पे जाके हम अपना फाइल का नेम डालेंगे। जैसे ही हम उसका नेम टाइप करेंगे तो हमारे पास बहुत सारी फाइल्स ओपन हो जाएंगी। उन ओपन फाइल में से हम अपने एक एक फाइल को ओपन करके हम देख लेंगे, वो बहुत सारी मतलब शो हो जाएंगी। उनमें से हम फाइल को ओपन करके देखेंगे और हमारी जो फाइल होगी उसे फिर हम यूज़ में ले लेंगे, बाकी को हम क्या करेंगे, क्लोज कर देंगे, ठीक है। तो ये क्या करता है हमको start go to search box. सबसे पहले हम सर्च बॉक्स पे जाएंगे, वहाँ type name of the file और फोल्डर, फाइल या फोल्डर का नेम टाइप करेंगे। As we type we will see search result, ठीक है। उस पर जैसे हम क्लिक करेंगे सर्च रिजल्ट आएगा, ठीक है। अब हम जितनी हमारी फाइल एंड फोल्डर्स होंगी उन पर क्या करेंगे, उस पर राइट क्लिक करेंगे and choose the required option. Like देखो यहाँ पे हम गए सर्च ऑप्शन पे, यहाँ पे मैंने टाइप किया, मेरा नाम ही टाइप किया निमिता। अब ये देखो निमिता से रिलेटेड जितनी भी फाइल्स है वो ओपन हो जाएंगी। देखो यहाँ पे आपको बहुत सारी फाइल ओपन दिख रही है। अब यहाँ पे हमें बहुत सारी फाइल्स शो हो रही हैं। देखो Nimita Gupta silver oak school paper like class six, silver oak school paper of class six by Nimita Gupta, ठीक है। तो ये हमारी फाइल ओपन हुई। अब हम इसमें क्या करेंगे, यहाँ जाएंगे, राइट में जाएंगे और यहाँ से राइट क्लिक करेंगे। यहाँ पे जाएंगे उस पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट या फाइल पे जाएंगे, वहाँ पे हम राइट क्लिक करेंगे। अब हमारे पास बहुत सारे ऑप्शन आ रहे हैं। अब हमें देखना है कि हमें इसे ओपन करना है या हमें इसमें कुछ एडिट करना है, इसका प्रिंट निकालना है या सिर्फ हमको क्या करना है, इसको प्रोटेक्ट करना है, इसको स्कैन करना है क्योंकि हो सकता है इसमें वायरस हो तो इसको स्कैन करना है, अब कंप्रेस करना है, ईमेल करना है, हैं शेयर करना है, सेंड करना है, कट करना है, कॉपी करना है, डिलीट करना है। तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आ गए। अब हमें इसके साथ क्या रिक्वायर एक्शन हमें करना है वो हम करेंगे। तो कैसे करेंगे, सबसे पहले हम स्टार्ट बटन पे जाएंगे, वहाँ पे अपनी सर्च ऑप्शन में अपने फाइल का नेम डालेंगे। देन हम क्या करेंगे, हमारे पास बहुत सारी फाइल आ जाएंगी, उनमें से हम अपनी फाइल को ढूंढ के कि हमारे को किस फाइल की रिक्वायरमेंट थी उस पर राइट हैंड क्लिक करेंगे। राइट क्लिक में हमारे बहुत सारे ऑप्शन आएंगे, तो अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग हम उस ऑप्शन को, उन ऑप्शंस में से अपना पर्टिकुलर ऑप्शन यूज़ कर लेंगे। तो इस तरीके से ये हमारा विंडोज़ सेवन है वो हमें search for file option provide कराता है। अब देखो यहाँ पे हमारे को दो ऑप्शन फाइल हमें दिखाई दी है, लेकिन हो सकता है कि इन दोनों में से कोई हमारी फाइल नहीं है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, सर्च फॉर मोर रिजल्ट पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे हमारी निमिता नाम से देखो, अब पहले हमारे को दो ही दिखाई दी थी, अब हमारे को तीन और उससे बल्कि उससे ज़्यादा दिखाई दे रही है। तो अब इनमें से हम देखेंगे कि हो सकता है वो जो दो फाइल थी वो ये वाली थी, ठीक है। तो हो सकता है उन दो फाइलों में हमारी फाइल जो है, हम जो उसी फाइल को ओपन करना चाहते हैं वो नहीं हो, कोई तीसरी फाइल हो वो। तो अगर हमें वहाँ पर नहीं शो होती है तो वहाँ पर जिस जगह हमने सर्च के लिए डाला था सर्च ऑप्शन, उसके ऊपर सी फॉर मोर रिजल्ट होता है, वहाँ पे क्लिक करेंगे तो हमारी क्या है, जितनी पहले हमारी फाइल्स ओपन हुई थी उसके अलावा भी जो है रिमेनिंग फाइल ओपन हो जाती हैं। यहाँ पे हमारी बहुत सारी फाइल ओपन हो गई जिसमें इस नेम का यूज़ किया हुआ है। तो इस तरीके से जाके हम उस फाइल को ओपन कर सकते हैं। Okay, so my dear students, आज की क्लास में हमने क्या क्या पढ़ा है। सबसे पहले तो हमने पढ़ा था एंटीवायरस, कि ये जो एंटीवायरस होते हैं वो किस काम आते हैं, किस तरीके से हम एंटीवायरस को यूज़ करते हैं, एंटीवायरस का एक एग्जाम्पल देखे थे। देन हमने एंटीवायरस सॉफ्टवेयर जो Norton Antivirus Program था उसको किस तरीके से यूज़ करते हैं, है ना, किस तरीके से स्कैन करने के काम आता है, ठीक है। और वो one of the best antivirus program होता है, इसके बारे में स्टडी करी थी। देन हमने ये पढ़ा है अब की सर्चिंग फॉर फाइल्स की किस तरीके से हम कंप्यूटर में जाके विंडोज़ सेवन हमें एक एडिशनल फीचर प्रोवाइड कराता है जो कि बहुत ही अच्छा भी बेस्ट फीचर कह सकते हैं, जिसके थ्रू हमारा फाइल कहाँ सेव है हमें याद नहीं है कि किस फोल्डर में है या किस नेम से है या फिर किस ड्राइव में है, तो उसको हम इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही क्लास, थैंक यू.